कल जो जानकारी मिली आप लोगों से कि भारतीय जनता पार्टी के नेता और इस देश के गृहमंत्री कल शायद चाईबासा जाएंगे और चाईबासा जाने के लिए वो आज ही रांची आ जा रहे हैं। हमने भारतीय जनता पार्टी के एक बहुत बड़े नेता से पूछने का काम किया कि इतने व्यस्ततम कार्यक्रम के बीच में एक दिन पूर्व रांची आने का निर्णय क्यों लिया गया। तो हमारे उस मित्र ने मुझे कहा कि दादा आपको याद नहीं है, 2 दिसंबर को चुनाव प्रचार के क्रम में चक्रधरपुर में वो रांची आए थे, 11 बजे पहुंच गए थे, 11:30 से सभा होनी थी, 10-15 लोग भी नहीं जुटे थे। तब जाके 3:30 बजे लगभग बाजार से लेकर इधर उधर से लेकर जब दो सौ ढाई सौ लोग जुटाए गए तब जाके वो मीटिंग की और उसका नतीजा ये हुआ कि पूरा कोल्हान प्रमंडल से भारतीय जनता पार्टी विधानसभा में साफ हो गई। इसलिए हमारे नेता एक दिन पहले आ जा रहे हैं ताकि मॉनिटरिंग कर पाए रात भर में कि आदमी तो जुटा। आज से ही लोगों को भेजना शुरू कर दिया गया। अब माननीय गृहमंत्री जी को, भारतीय जनता पार्टी के नेता को आदमी जुटाने के लिए एक दिन पहले कहीं जाना पड़ता है। ये हो गई है भारतीय जनता पार्टी की स्थिति। हम तो कहते हैं फिर भी ठीक है, आप आइए, लेकिन आके थोड़ा बताइए कि sarna dharam code पर आपके सरकार की और आपके पार्टी की राय क्या है। 1932 के पहचान पर, खतियानी पहचान पर आपकी अपनी पार्टी की और भारत सरकार की सोच क्या है।
27% OBC आरक्षण पर आपकी पार्टी और आपकी सरकार की सोच क्या है? क्या भारत सरकार आगामी बजट सत्र में नौवीं अनुसूची के अंदर सरना धर्म कोड 32 का खतियान और उसकी पहचान और 27% OBC आरक्षण को समायोजित करेगी या नहीं करेगी, इस पर तो बताना पड़ेगा।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।